हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और अभी मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप personal session चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं, आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा। और हो सकता है देखिए जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है, लेकिन अगर आप व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको जवाब ज़रूर मिलेगा और आप अपना personal session भी बुक करा सकते हैं। और देखिए कॉन्टैक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मेंशन है, उसी पे ही आप व्हाट्सएप कॉल और मैसेज मुझे कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2022 की Love Tarot Reading.
चलिए कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं कैंसेरियंस, और आपके लिए यहाँ पे देखिए सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं game of love and page of pentacles reverse. और देखिए ये कार्ड्स कहते हैं कि किसी चीज़ को लेकर इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली किसी बात को लेकर एक क्लैरिटी डीपर लेवल पे या फिर मन ही मन आ रही है। और देखिए ये क्लैरिटी सबके लिए डिफर कर सकती है। यहाँ पे नटशेल में ये कार्ड कहता है कि कोई चीज़ शायद आपको नहीं पता थी, वो पता लग रही है। कुछ लोगों के लिए ये पॉजिटिव हो सकता है, कुछ लोगों के लिए नेगेटिव हो सकता है। और देखिए एक प्रोग्रेस आप अपनी लाइफ में या फिर इस Relationship में लाना चाह रहे हैं, आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और देखिए सरफेस लेवल के लिए पेज ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो आपकी थोड़ी सी इमेच्योर एनर्जीज हैं या फिर आपको ऐसा लग सकता है कि भाई पीछे आपने इतनी मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को नहीं डील किया जिसकी वजह से कुछ इश्यूज, कुछ मसले रहे। और देखिए प्रैक्टिकल, टैंजिबल, रियलिस्टिक चीज़ों से रिलेटेड अगेन कुछ इश्यूज, कुछ मसले ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं।
और ओवरऑल के लिए आप थोड़े से स्टबन, थोड़े से ज़िद्दी भी किसी चीज़ को लेकर हो रहे हैं। और देखिए कहीं ये इमेच्योर स्टबन एनर्जीज मुझे दिख रही हैं, या मैं कह सकती हूँ कि इतनी जायज़ या इतनी वैलिड नहीं ये ज़िद आपकी है कार्ड्स के हिसाब से। और देखिए यहाँ पे long term commitment and hierophant reverse के कार्ड्स कहते हैं कि आप मन ही मन अपने Partner का साथ हमेशा के लिए अपनी लाइफ में चाह रहे हैं, आप फैमिली स्टार्ट करना चाह रहे हैं, आप उनके साथ कॉन्क्रीट रियलिस्टिक चीज़ें चाह रहे हैं। देखिए कपल बहुत ही नज़दीक बैठा हुआ है और पीछे एक घर है, कुछ ऐसा ही अगेन मन ही मन आप चाहते हुए दिख रहे हैं, लेकिन इसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज, कुछ मसले भी सरफेस लेवल पे रह रहे हैं। और ये जनरल रीडिंग है तो ये मसले, ये इश्यूज सबके लिए डिफर कर सकते हैं, लेकिन हेरोफेंट रिवर्स का कार्ड कहता है सोसाइटी, रिलीजन या फिर आपकी फैमिली में कोई बड़े हैं या आपके Partner की फैमिली में कोई बड़े हैं, उनकी वजह से ये इश्यूज, ये मसले ज़्यादा रह रहे हैं, या फिर आप दोनों या कैंसेरियंस आप किसी चीज़ को लेकर बहुत पीछे रिजिड हो रहे थे या अभी भी बहुत रिजिड हो रहे हैं। और देखिए इसी वजह से या अदरवाइज़ भी एक हर्ट एनर्जीज़ हैं जहाँ पे एक पेन, एक तकलीफ़ आप महसूस कर रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि भाई जो भी लोग आपके आसपास हैं या फिर आपके Partner इतने सेंसिटिव नहीं हो रहे हैं आपकी इमोशंस, आपकी फीलिंग्स को लेकर। और देखिए कुछ लोगों के लिए सर्कमस्टांसेस, सिचुएशंस हो सकती हैं जिनकी वजह से आप किसी लेवल पे एक हर्ट, एक पेन भी में एंड में महसूस कर रहे हैं। लेकिन डीपर लेवल के लिए देखिए कोहेजन का कार्ड कहता है कि आपको ऐसे लगता है कि बस अब टाइम आ गया, अब आपको बहुत ही तरीके से, बहुत ही डिसिप्लिन तरीके से मैं कह सकती हूँ, सिस्टमेटिक तरीके से चीज़ों को डील करना है। अब आप चुपचाप बैठे रहेंगे या फिर आप कुछ भी नहीं करेंगे, उससे कुछ भी हासिल नहीं होगा। आपको एक स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी, आपको एक प्लानिंग बनानी पड़ेगी कि आप कैसे चीज़ों को डील करना चाहते हैं, कैसे आप यू नो इस Relationship से रिलेटेड या फिर अपनी पर्सनल लाइफ से रिलेटेड वो चीज़ें अचीव करें जो आप चाहते हैं। एंड अब देखते हैं कैंसेरियंस के आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द क्रूसिबल। और देखिए ये कार्ड कहता है कि आपके Partner इस Relationship को कंटेन करना चाहते हैं, लेकिन साथ ही साथ एक डिस्टेंस भी वो महसूस कर रहे हैं। देखिए इस कार्ड में दो बर्ड्स हैं, एक पिंजरे के अंदर है और दूसरी बाहर है। और देखिए कोई भी कैंसेरियंस आप हो सकते हैं और दूसरी बर्ड आपके Partner हो सकते हैं।
तो नटशेल में ये कार्ड कहता है आप दोनों में से कोई एक अपने ही थॉट प्रोसेस, या मैं कह सकती हूँ नेगेटिव थॉट प्रोसेस में बंधे हुए हैं, या फिर सोसाइटी, रिलीजन, जैसे कि हमने अभी हेरोफेंट के कार्ड में देखा, उनके थ्रू बंधे हुए हैं, जिसकी वजह से या कोई भी और रीज़न हो सकता है, साथ हो के भी दूर हैं और कहीं यही डिस्टेंस आपके Partner ख़त्म करना चाहते हैं। और इसी से ही रिलेटेड कहीं एक एफर्ट, एक मेहनत भी सरफेस लेवल पे करते हुए दिख रहे हैं। बहुत एक डिवोशन, बहुत एक डेडिकेशन आपके लिए इस Relationship के लिए रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए यहाँ पे कुछ कैंसेरियंस के Partner के लिए हो सकता है कि वो अपने प्रोफेशनल फ्रंट या फिर अपने करियर पे बहुत ध्यान देना चाहते हैं या फिर दे रहे हैं। और कहीं देखिए ओवरऑल ही मई मंथ में कैंसेरियंस आपके Partner काफ़ी प्रैक्टिकल, काफ़ी रियलिस्टिक होके हर चीज़ को डील कर रहे हैं। यहाँ पर भी देखिए fatal event and nine of pentacles के कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन आपके Partner को इस चीज़ का एहसास है कि उन्होंने कुछ चीज़ों को इग्नोर किया, कुछ चीज़ों को अवॉइड किया, या मैं कह सकती हूँ कि कुछ गलतियाँ उनसे हुई, या फिर कुछ आपकी फीलिंग्स, इमोशंस को अगेन मैं कहूँगी उन्होंने अवॉइड किया और कहीं अब भी, भी वो वैसे ही करते रहे तो आगे जाके इस Relationship के लिए काफ़ी इश्यूज, काफ़ी प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। और कहीं देखिए वो थोड़ा सा एक जागरूकता, I don't know is the right word, लेकिन कहीं जागते हुए दिख रहे हैं, कहीं you know एक अवेयरनेस लाना चाह रहे हैं। जो भी गलतियां अगेन उनसे हुई जिनको उन्होंने पीछे इग्नोर किया या फिर आपकी फीलिंग्स, आपकी इमोशंस को इग्नोर किया, उसको ही कहीं करेक्ट करना चाह रहे हैं या फिर इस चीज़ का एहसास है। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि बहुत ही कंट्रोल्ड वे में हर चीज़ को कर रहे हैं, कहीं वो भी डिसिप्लिन तरीके से चलना चाह रहे हैं, वो भी कहीं फिर से मैं कहूँगी प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से ही हर चीज़ को डील कर रहे हैं या फिर करना चाह रहे हैं। और देखिए कहीं एंड में के लिए यहाँ पे five of pentacles and friendship के कार्ड्स कहते हैं कि सरफेस लेवल पे बहुत एक रिजेक्शन वाली उनकी एनर्जीज हैं या फिर एक रिजेक्शन महसूस कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे भी मैं आपको यही कहूँगी कैंसेरियंस, ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर करेगा। कुछ कैंसेरियंस के Partner के लिए हो सकता है कि आपकी तरफ से वो, वो Love, अटेंशन, केयर नहीं महसूस कर रहे हैं, या फिर उनको लग रहा है कैंसेरियंस आप उनको अवॉइड कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं। और कुछ कैंसेरियंस के Partner के लिए हो सकता है कि उनकी खुद की ही ऐसी एनर्जीज हैं जहाँ पे वो आपको उतनी अटेंशन नहीं दे रहे हैं, और दोनों ही सिनारियों में एक रिजेक्शन अगेन वाली एनर्जीज हैं।
एक अकेलापन वो महसूस कर रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए यहाँ पे फ्रेंडशिप का कार्ड कहता है कि वो आपके साथ फ्रेंडशिप चाहते हैं। और देखिए यहाँ पे भी फ्रेंडशिप के मायने सब कैंसेरियंस के Partner के लिए थोड़ा-थोड़ा डिफ़र करेंगे। कुछ कैंसेरियंस के Partner के लिए हो सकता है कि आप लोगों के बीच में अगर कुछ इश्यूज चल रहे हैं तो वो उनको रिजॉल्व करना चाहते हैं, पैचअप करना चाहते हैं, आपसे दोस्ती करना चाहते हैं। और कुछ कैंसेरियंस के Partner के लिए हो सकता है कि उनको ऐसा लग रहा हो कि भाई Relationship में सबसे अहम चीज़ दोस्ती होती है और वही दोस्ती वो आपके साथ करना चाहते हैं या फिर वो दोस्ती उनके लिए बहुत अहम है। देखिए एक मूवी का डायलॉग भी है, अगर वो मेरी दोस्त नहीं बन सकती तो हम सफ़र क्या बनेगी। कुछ ऐसी ही एनर्जीज कैंसेरियंस आपके Partner की भी रहती हुई दिख रही हैं। वो चाहते हैं आप उनसे अपनी इनरमोस्ट फीलिंग्स को शेयर करें और वो भी कहीं देखिए ऐसी ही एनर्जीज आपके साथ शेयर करें। और अगेन मैं कहूँगी एक फ्रेंडशिप वो आपके साथ किसी भी मायने में करना चाह रहे हैं, लेकिन सरफेस लेवल के लिए या तो उतने इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं या फिर इसी से ही रिलेटेड आपकी तरफ से कैंसेरियंस एक रिजेक्शन वो महसूस कर रहे हैं। और अब देखते हैं कैंसेरियंस की मई मंथ में क्या हो रहा है। देखिए मई मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है ट्रांसफिगरेशन, और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि मन ही मन आप दोनों ही एक टुगेदरनेस चाह रहे हैं, कहीं एक दूसरे का साथ हमेशा के लिए चाह रहे हैं, मैरिज चाह रहे हैं, एंगेजमेंट चाह रहे हैं, कंपेनियनशिप टुगेदरनेस चाह रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड देखिए अगर कुछ इश्यूज अगेन मैं कहूँगी आप लोगों के बीच में चल रहे हैं तो आप लोग डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों को ट्राई करना चाह रहे हैं, इन इश्यूज़ को रिजॉल्व करने के लिए एक बैलेंस लाना चाह रहे हैं, या फिर देखिए कोई भी चीज़ आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत ज़्यादा कर रहे थे उसमें भी अगेन एक बैलेंस लाना चाह रहे हैं। एक काफ़ी मॉडरेट सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। लेकिन देखिए मिड मई के लिए यहाँ पे engagement and ace of pentacles reverse के कार्ड्स कहते हैं, फिर से देखिए मन ही मन एक टुगेदरनेस आप लोग चाहते हुए दिख रहे हैं। क्लियरली ये कार्ड एंगेजमेंट की बात कर रहा है और ये जनरल रीडिंग है, तो यहाँ पे एंगेजमेंट का मतलब सिर्फ यू नो एक टिपिकल एंगेजमेंट नहीं है। यहाँ पे एंगेजमेंट का मतलब मैरिज भी हो सकता है, लिव इन भी हो सकता है, कंपेनियनशिप भी हो सकता है, टुगेदरनेस भी हो सकता है, रिकन्सिलिएशन भी हो सकता है, जो कि फिर से मैं कहूँगी आप दोनों ही मन ही मन चाहते हुए दिख रहे हैं। लेकिन सरफेस लेवल के लिए एस ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि यू नो उस तरीके से चीज़ें शुरू नहीं हो रही हैं। और देखिए ये कार्ड भी कहता है कि एक नई बिगिनिंग कॉन्क्रीट लेवल पे कहीं रियलिस्टिक लेवल पे आप दोनों करना चाह रहे हैं, लेकिन अगेन मैं कहूँगी उस तरीके से चीज़ें शुरू नहीं हो रही हैं। और देखिए, लेकिन एंड में के लिए यहाँ पे फुलनेस एंड एम्परर के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत ही डिसिप्लिन तरीके से चीज़ों को ठीक करना चाह रहे हैं। हालांकि देखिए मई एंड के लिए आप दोनों की ही एनर्जीज बहुत ग्रेट नहीं दिख रही हैं सरफेस लेवल के लिए, लेकिन डीपर लेवल के लिए देखिए आपके लिए भी मैंने कहा था कि आप सिस्टमैटिक तरीके से चीज़ों को करना चाह रहे हैं। कहीं you know चीज़ों को लेकर एक डिसिप्लिन मेंटेन करना चाह रहे हैं और आपके Partner भी एक दोस्ती चाह रहे हैं। और कहीं देखिए ऐसा ही Relationship में सरफेस लेवल पे होता हुआ दिख रहा है और इसी वजह से या अदरवाइज़ भी एक स्टेबिलिटी कैंसेरियंस आपकी एनर्जीज़ में या फिर इस Relationship में आती हुई दिख रही हैं। और देखिए यहाँ पे फुलनेस का कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है कि एक कंप्लीट फीलिंग होती हुई दिख रही है इस Relationship को लेकर। कहीं एक अबंडेंट सी एनर्जीज हैं। और देखिए इस कार्ड में भी दो बर्ड्स खुले आसमान में उड़ रही हैं। ऐसा ही आप लोग चाह रहे हैं या फिर ऐसा ही किसी लेवल पे हो रहा है। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।